हेलो व्यूअर्स, अगर आपके दांतों में दर्द रहता है तो आप ये जानते हैं कि ये दर्द असहनीय होता है, यानी जिसे टॉलरेट नहीं कर सकते। ऐसा इसलिए क्योंकि दांतों की नसें आपके नाक, कान, गले, सर, हाथ सभी जगह तक जाती हैं, तो आपका दांतों का दर्द भी इन सब जगह पर रेडिएट होता है। ऐसे में जब दांत में दर्द होता है तो मन करता है हमें तुरंत आराम मिले, लेकिन अगर हम हिट एंड ट्रायल मेथड को अपनाएंगे तो हमें आराम कैसे मिलेगा? आज जानते हैं दांतों के दर्द के असली कारण को, होम रेमेडीज़ और होम्योपैथिक मेडिसिन्स को। आपको ये भी बताते हैं कि दांत का दर्द रात में ज़्यादा क्यों हो जाता है और आपके दांतों का और दिल का क्या कनेक्शन है। आइए आज इन्हीं सब बातों के बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहला और सबसे आम कारण है डीके tooth यानी कैविटीज़ हो जाना। लैंड सरफेस कम हो जाता है और वहाँ पे टाइनी होल्स यानी छोटे-छोटे होल्स हो जाते हैं। अब ऐसा तीन जगह हो सकता है, पिट पे, रूट पे या स्मूथ सरफेस पे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये तीनों होता क्या है। अगर आपके दांतों के ऊपर वाले सरफेस में यानी जहाँ से खाना चबाते हैं अगर वहाँ पे हो जाता है तो उसे पिट कैविटी कहते हैं। दो दांतों के बीच में अगर आपके होल्स हो जाते हैं इसे स्मूथ सरफेस कैविटी कहते हैं और अंदर की तरफ जो दिखाई नहीं देता है जहाँ पे रूट्स होती है उसे रूट कैविटी कहते हैं। अगर आपको पिट कैविटी यानी ऊपर की तरफ दांतों में कैविटी हुई है तो नमक के पानी का, नीम के पानी का या फिटकरी के पानी के कुल्ले अगर आप दिन में दो बार करेंगे तो आपके दांतों के दर्द में बहुत आराम मिलेगा। यही मेथड्स आप स्मूथ सरफेस कैविटीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उस सरफेस के लिए ऑयल पुलिंग सबसे अच्छा मेथड है। ऑयल पुलिंग एंशिएंट टाइम से यूज़ किया जाता है बैक्टीरियाज को बाहर निकालने और पेन में रिलीफ देने के लिए। इसके लिए आपको कोकोनट ऑयल या तिल के तेल का इस्तेमाल करना है। 10 M L of coconut oil आपको मुंह में रखना है और उसको 10 से 15 मिनट के लिए मुंह में घुमाना है, जब तक वो मिल्की वाइट ना हो जाए और कंसिस्टेंसी में पतला ना हो जाए। उसके बाद आप उसको थूक दें, फिर नॉर्मल पानी से आप कुल्ला करें और ब्रशिंग करें। ये मेथड बैक्टीरियाज को बाहर निकालने के लिए, कैविटीज़ को रोकने के लिए सबसे अच्छा मेथड माना गया है। नेक्स्ट है रूट कैविटीज़। क्योंकि ये अंदर की तरफ होता है तो ऐसे में आपको कोल्ड या हॉट का एप्लीकेशन ही आराम देगा। मैक्सिमम टाइम इसमें कोल्ड का एप्लीकेशन बहुत अच्छा काम करता है। ठंडे पानी के कुल्ले या आइस पैक रखने से आपको बहुत आराम मिलेगा। अब बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की। ये सारी ही मेडिसिन आपको 200 या 1 एम की पोटेंसी में हर एक घंटे में रिपीट करनी है। एंटीम क्रूड कब लेंगे? जब दांतों में दर्द के साथ साथ आपके टंग भी मिल्की वाइट हो और ठंडा पीने से दर्द बढ़ जाता है। बोरेक्स, अगर oralhygiene अच्छी नहीं है और उसकी वजह से मुंह में अक्सर छाले रहते हैं और दांतों में दर्द रहता है तो बोरेक्स लें। अगर एजिस में या रूट में आपको पेन है, कैविटी है तो आपको थूजा लेनी है। अगर आप देखेंगे कि सीधा एक गड्ढा ऊपर से, दांतों के ऊपर से सीधा एक गड्ढा नीचे तक जाता है तो सिलीनियम लें। बच्चों में क्रियोजोट और स्टैफिसगेरिया बहुत अच्छा काम करती हैं।
Crack tooth syndrome next cause है। दांतों में क्रैक आ जाना और उनका गिर जाना, ये दो रीजंस की वजह से हो सकता है। अगर आपकी फैमिली में ये टेंडेंसी रन करती है या किसी एक्सीडेंट के बाद। एक्सीडेंट के बाद हुआ है तो आइसी कोल्ड पैक का यूज़ करें। अगर वो अवेलेबल नहीं है तो आइसक्रीम ले सकते हैं, वो पेन को रिलीव करेगा और ब्लीडिंग को भी रोक देगा। अगर फैमिली में रन करता है तो आपको सिफिलिनम और मर्कसॉल जैसी मेडिसिन वन एम वीक में एक बार लेनी है खाली पेट। सिफिलिनम तब लेनी है जब दांतों का दर्द रात में बढ़ जाता है, मर्कसॉल तब लेनी है जब दांतों में मुंह में बहुत ज़्यादा सलाइवा बनता है। अगर एक्सीडेंट के बाद है तो कैलेंडुला वन एम को फिफ्टीन मिनट्स पर रिपीट करें और हेमामेलिस का मदर टिंचर लगाएं। नेक्स्ट है रिसेशंस ऑफ जिंजिवल टिश्यूज़, यानी मसूड़ों का दांतों को छोड़कर ऊपर या नीचे हो जाना। ऐसे में मसूड़ों के पेन को रिलीव करने के लिए आप ठंडी चीज़ें पेपरमेंट और एलोवेरा का यूज़ कर सकते हैं। नीम का दातुन बहुत अच्छा रहता है, ब्रशिंग को अवॉइड करें। होम्योपैथिक मेडिसिन में हेक्ला लावा सिक्स एक्स की एक एक गोली दिन में तीन बार और कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स की दो दो गोली दिन में चार बार इस्तेमाल करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। नेक्स्ट पेन का कॉज हो सकता है ग्राइंडिंग ऑफ टीथ्स, दांतों को पिसपिसाने की आदत। अगर ये आदत आपको एंजाइटी की वजह से है तो रात में सोने से पहले हल्दी का दूध पिएं। अपनी डाइट में मैग्नीशियम और विटामिन सी को इंक्लूड करें। रात में सोने से पहले टीथ गार्ड्स पहनें। होम्योपैथिक मेडिसिन में आप बच्चों को सिना वन एम दे सकते हैं अगर उसके पेट में कीड़े हैं तो। एंगर की वजह से अगर आप दांत पिसपिसाते हैं तो स्टैफिसगेरिया वन एम वीक में एक बार लें। एंजाइटी की वजह से है तो क्रॉफिया क्रूडा वन एम को वीक में एक बार लें। नेक्स्ट पेन का कॉज हो सकता है गम एब्सेसेस या पेरियोडेंटल एब्सेसेस, यानी मसूड़ों में मवाद या पस का हो जाना। ऐसे में मेथी दाना की चाय बहुत अच्छा आराम देती है। नमक के गर्म पानी के कुल्ले बहुत अच्छा आराम देते हैं। और साथ में आप एक बाउल में ठंडा पानी और एक बाउल में गर्म पानी आप ले लें और पाँच मिनट के लिए गर्म पानी और पाँच मिनट के लिए ठंडा पानी आप ऑल्टरनेट करके इसे मसूड़ों पे अप्लाई करेंगे तो मवाद बाहर निकल आएगी और आपको पेन में बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। होम्योपैथिक मेडिसिन में आप साइलीशिया 200 दिन में दो बार रिपीट करें अगर पस बहुत ज़्यादा है। कैविटी वाले tooth के आसपास अगर पस बना हुआ है तो बेलेडोना 200 को दिन में दो बार रिपीट करें। अगर मसूड़े लाल हैं तो एपिस मेल 200 दिन में दो बार रिपीट करें। नेक्स्ट है, दांत निकालने के बाद पेन रह गया है तो पहले 24 घंटे में आइसक्रीम खाएं। उसके बाद आप हनी अप्लाई कर सकते हैं, कैमोमाइल टी पी सकते हैं। टी बैग को उबाल कर उसे ठंडा करके भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन में आप हाइपेरिकम वन एम को दिन में तीन से चार बार रिपीट करें। कैलेंडुला 200 को भी दिन में चार बार रिपीट करें। ये ड्राई सॉकेट के सबसे बेस्ट मेडिसिन हैं। दांतों के दर्द का अगला कारण हो सकता है सीवियर फ्लोरोसिस, यानी दांतों में बहुत ज़्यादा पीलापन आ जाना। ऐसा टूथपेस्ट की वजह से हो सकता है जिन टूथपेस्ट में फ्लोराइड, पैराबिन्स और आर्टिफिशियल स्वीटनर्स ज़्यादा होते हैं। तो ध्यान रखिए कि आपके टूथपेस्ट में ये तीनों चीज़ें कम हों। बच्चों में स्पेशली ध्यान रखें कि वो टूथपेस्ट निगले नहीं, बाहर थूके। इस कंडीशन को कंट्रोल करने के लिए आप नीम के पत्तों का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन में अगर दांत काले पड़ गए हैं तो आप मर्क और चाइना थर्टी को दिन में तीन बार इस्तेमाल करें। अगर धारियों में काले पड़ रहे हैं तो स्टैफिसगेरिया थर्टी को दिन में तीन बार इस्तेमाल करें। स्पॉट्स में है तो क्रिएजोट और पीले पड़ गए हैं तो आयोडम थर्टी का इस्तेमाल करें दिन में तीन बार। नेक्स्ट पेन का कॉज हो सकता है इम्पैक्टेड tooth, यानी दांत मसूड़ों में ही अंदर फंस गया है और वो बाहर नहीं निकल पाया है और पेन कर रहा है। ऐसे में पेन रिलीफ करने के लिए जब तक आप डॉक्टर के पास जाके इसे बाहर नहीं निकलवाते, आप ठंडे पानी या गर्म पानी के कुल्ले कर सकते हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन में आप हाइपेरिकम मदर टिंचर और कैलेंडुला मदर टिंचर को एक कप पानी में 20-20 बूंद डालकर दिन में तीन से चार बार कुल्ले करें तो आपको पेन में बहुत रिलीफ मिलेगा।
नेक्स्ट और सबसे कॉमन कॉज है बैड oralhygiene. ऐसे में आप नीम का दातुन इस्तेमाल कर सकते हैं। पेन बहुत ज़्यादा है तो लौंग को घिस के लगा सकते हैं या लौंग का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट भी पेन में बहुत रिलीफ करेगा। ये सारे ही मेथड्स पेन में रिलीफ करेंगे, साथ में बैड स्मेल से भी आपको निजात दिलाएंगे। होम्योपैथिक मेडिसिन में आप प्लांटेगो मदर टिंचर के 20 बूंद एक कॉटन में डुबा के लगा के और उसको अपने पेनफुल एरिया में रखेंगे तो आपको बहुत रिलीफ मिलेगा।
अगर आपको अपने दर्द का कोई कारण नहीं पता तो सिंपल ही होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करें। ठंडे से आराम मिलता है तो कॉफ़िया वन एम, गर्म से दिक्कत होती है तो calcarea carb, electric shock like pain है तो मैकफॉस वन एम, आराम मिलता है रेस्ट से तो ब्राइनिया वन एम, पेन के साथ इरिटेशन है तो कैमोमिला और गर्म से आराम मिलता है तो आर्सेनिक वन एम को यूज़ करें। अब बात करेंगे दिल और दांतों के कनेक्शन के बारे में। फ्रीक्वेंट स्टडीज़ में ये एविडेंसेस सामने आए हैं कि जिन लोगों को गम डिजीजेज होती हैं उन लोगों को हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा होते हैं। एक स्टडी में ये पाया गया है कि जो बैक्टीरिया माउथ में मिलता है वही बैक्टीरिया ब्लॉकेज ऑफ हार्ट में भी पाया गया है, जिससे हार्ट अटैक और हार्ट स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं। सेकेंड स्टडी में toothache को एक वार्निंग भी बताया गया है for heart attack. Third study में जिन लोगों को एपिकल पेरियोडोंटाइटिस होता है उन लोगों को एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम होने के चांसेस हाई होते हैं, इसलिए अपने oralhealth हाइजीन को बिल्कुल भी निगलेक्ट ना करें। इसके बाद बात करते हैं अगर प्रेगनेंसी में दांतों में दर्द होता है तो सीपिया थर्टी की एक सिंगल डोज आपके दांतों को दर्द में आराम दे सकती है। बात करेंगे कि रात में दांत का दर्द क्यों बढ़ जाता है। रात में ब्लड की सप्लाई हेड की तरफ ज़्यादा होती है तो प्रेशर भी टीथ की तरफ ज़्यादा होता है, ऐसे में पेन भी आपको ज़्यादा महसूस होता है। इस कंडीशन को रिलीव करने के लिए हेड को एलिवेट करें, यानी हेड के नीचे तकिया लगाएं। जिस तरफ पेन है उस तरफ ना सोते हुए उल्टी तरफ सोएं और पेन को रिलीव करने के लिए ऑइंटमेंट्स या बाम ना लगाएं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। Thank you. जय माता दी।